Hello friends, welcome at NS knowledge point. आज दैनिक भास्कर डॉट कॉम पे, यानी दैनिक भास्कर का जो इंटरनेट जो ई पेपर है उसका जो पटना संस्करण है उसमें यानी 25 अगस्त 2017 को फोर्थ पेज पे एक न्यूज़ पब्लिश किया है bpsc को लेकर कि bpsc का जो result है उसको क्यों देर हो रहा है, उसको result तैयार है लेकिन देर क्यों हो रही है। तो इस पेज में इसमें जो न्यूज़ में अगर न्यूज़ की माने तो न्यूज़ में लिखा है, दिया है कि bpsc का दावा है result तैयार है, सरकार से मार्गदर्शन मिलते ही इसका प्रकाशन कर दिया जाएगा। और इसमें जो एक और हेडलाइन जो बनाया हो, महिलाओं को क्षैतिज आरक्षण के मसले पे अटकी है तेरह सौ अट्ठासी अधिकारियों की नियुक्ति। अब ये जो नियुक्ति का मसला है उसको इसमें आधार दिया है क्षैतिज आरक्षण, तो क्या है, आइए हम लोग इसके बारे में बात करते हैं। अगर रिजर्वेशन की बात करें तो रिजर्वेशन दो तरह का होता है, एक होता है वर्टिकल रिजर्वेशन और एक होता है हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन। हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन को यहाँ पे क्षैतिज आरक्षण की बात की गई है। वर्टिकल रिजर्वेशन में हो गया कि जैसे कि जो शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब या फिर अदर बैकवर्ड क्लास को जो रिजर्वेशन मिलता है वो वर्टिकली हो गया, वो वर्टिकल एक स्लैब बना दिया गया है। और उसमें जो पैरेलली जो बनता है, मतलब वो जो वर्टिकल रिजर्वेशन है उसमें जो पैरेलल रिजर्वेशन होता है जो कि उस वर्टिकल रिजर्वेशन को कट करता है कॉलम में, कॉलम के अनुसार, यानी कि जो रिजर्वेशन होता है उसके अंदर कोई कभी जो फ्रैगमेंटेशन होता है उसको हम लोग कहते हैं पैरेलल रिजर्वेशन या फिर हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन, या हिंदी में कहें तो क्षैतिज आरक्षण। तो महिलाओं को जो क्षैतिज आरक्षण है का जो मुद्दा है इसी पे पदाधिकारियों का, इसी पे bpsc का result पीटी का अटका हुआ है। अगर वैकेंसी तिथि को आधार बनाया गया तो न्यायिक सेवा और साठ से बासठ परीक्षा में मिल जाएगी हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन क्षैतिज आरक्षण का लाभ। अगर वैकेंसी के वर्ष को आधार माना गया तो नहीं मिल पाएगा महिलाओं को क्षैतिज आरक्षण का लाभ। तो सरकार के स्तर पर लगातार चल रही बैठकें, महाधिवक्ता को भी ली गई है राय, सरकार की राय के आधार पर जारी होगा result. अगर हम इसको न्यूज़ को देखें तो bihar लोक सेवा आयोग में तेरह सौ अट्ठासी पदाधिकारियों की नियुक्ति का मामला अटका है। दो सौ छह न्यायिक सेवा का भी नियुक्ति पेंडिंग है। कारण है सरकार का एक निर्णय जिसके तहत महिलाओं को सभी प्रकार की नियुक्तियों में क्षैतिज आरक्षण देने की व्यवस्था की गई है। इस व्यवस्था को लागू करने के द्वंद्व में दो बिंदु हैं। पहला बिंदु है, नियुक्तियों में रिक्तियों के वर्ष को आधार माना जाएगा तो आरक्षण इस तर्क पर नहीं दिया जा सकता कि रिक्तियां सरकार के अधिसूचना जारी होने के पहले ही वर्ष की है। दूसरा, यदि विज्ञापन प्रकाशन के तारीख आधार बनी तो आरक्षण लागू होगा। इन दोनों में से किए गए किस बेस पे result मान के दिया जाएगा, मामला यहीं पर अटका हुआ है। प्रारंभिक परीक्षा बारह फरवरी को हुआ था और नियमतः परिणाम तीन महीने में आ जाना चाहिए, लेकिन छः महीने हो चुके हैं, अभी तक मुख्य परीक्षा बाकी ही है। वहाँ राज्य सरकार के स्तर पर बैठकों का दौर बैठकों का दौर लगातार चल रहा है। मतलब यहाँ पे जो बेस है अगर वैकेंसी का वर्ष मानेगा या फिर वैकेंसी का तिथि, तो ये दोनों को डिफरेंस है। अगर ये दोनों का आधार पर मिलेगा तो एक में क्षैतिज आरक्षण का लाभ मिलेगा, दूसरा में नहीं मिलेगा। सेकंड न्यूज में देखिए तो विवादों से बचने की तैयारी कर रहा है सामान्य प्रशासन। विवादों से बचने के लिए सामान्य प्रशासन विभाग ने तैयारियां शुरू कर दी है। उनतीसवीं न्यायिक सेवा परीक्षा के विज्ञापन बारह जनवरी को 2016 को आया। वहीं साठ से बासठ सम्मिलित जो bpsc प्रारंभिक परीक्षा का विज्ञापन 15 सितंबर 2016 को प्रकाशित हुआ था। सरकार के स्तर पर चल रही बैठकों से जो बातें आ रही है उसके अनुसार अगली वैकेंसी से महिलाओं को 35 परसेंट आरक्षण का लाभ में देने की योजना है। फैसला होना अभी बाकी है। bpsc का दावा है कि आरक्षण रोस्टर पर सरकार का मार्गदर्शन मिलते ही प्रारंभिक परीक्षा का result जारी कर दिया जाएगा। छप्पन सौ उनसठवीं मेंस का result की तैयारी शुरू होगी और इस परीक्षा का result दशहरा तक संभवित है। महिलाओं का आरक्षण मिलेगा तो 224 का होगा चयन चयन। क्षैतिज आरक्षण का लाभ साठ से बासठ महिलाओं को संयुक्त प्रवेश परीक्षा में मिला तो राज्य को 224 महिला ऑफिसर मिलेंगी। 244 पद bihar प्रशासनिक सेवा के हैं, इसमें से 90 महिलाओं को हो जाएंगे और राजस्व पदाधिकारी के 175 पद है, उसमें से तिरसठ पद महिलाओं को मिल जाएंगे और जो उनतीसवीं न्यायिक परीक्षा है उसमें बहत्तर महिलाएं जजों का भी चयन हो सकता है। कैबिनेट ने दी उनतीस उन्नीस जनवरी को मंजूरी। सरकारी सेवाओं में महिलाओं के पैंतीस पैंतीस परसेंट आरक्षण के लाभ को 19 जनवरी 2016 को कैबिनेट की बैठक में मंजूरी दी गई थी। गजट भी 20 जनवरी को प्रकाशित हुआ था। 15 फरवरी 2016 को सामान्य प्रशासन विभाग ने क्षैतिज 35 परसेंट आरक्षण का लाभ देने का आदेश जारी किया था। बीसी महिला का पद आरक्षण से अलग है। सरकारी सेवाओं की नियुक्ति के आरक्षण रोस्टर में जो बीसी महिला के लिए आरक्षित पदों को अलग रखा गया है, रोस्टर में इसे शामिल नहीं किया गया है। bpsc की ओर से जारी नियुक्ति सूचना में सम्मिलित संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा के माध्यम से बीसी महिला के 16 पद भरे जाएंगे। महिला आरक्षण का अगर जो फॉर्मूला देखें उसके अनुसार एससी को 16 परसेंट रिजर्वेशन है और एससी में जो महिलाओं का है उस 16 का 35 परसेंट होगा, यानी 5.60, यानी जो महिलाओं को होगा एससी में वो 5.60 मिलेगा। एसटी का वन परसेंट है तो वन का 35 परसेंट है, zero point three five percent मिलेगा महिलाओं का। ईबीसी का 18 परसेंट है तो 18 का 35 परसेंट मिलेगा और बीसी महिलाएं उनको 12 परसेंट, बारह का 35 परसेंट और अनारक्षित है 50 परसेंट तो 50 का 35 परसेंट यानी 17.50 परसेंट मिलेगा महिलाओं का आरक्षण। बेसिकली छत्तीस आरक्षण का जो घोषणा हुआ तो सात निश्चय में हुई थी। विधानसभा चुनाव के पहले 29 अगस्त 2015 को सीएम nitish kumar ने सात निश्चय महिलाओं का अधिकार देने की घोषणा की थी। कहा था कि सरकारी नौकरियों में 35 परसेंट आरक्षण दिया जाएगा। उस समय प्राथमिक शिक्षक नियुक्ति में 50 परसेंट और पुलिस विभाग में 35 परसेंट आरक्षण मिल रहा था।
642 पद जिसमें 2.42 लाख लिया गया है पीटी में भाग, मतलब 642 पद के लिए वैकेंसी निकला था, उसमें लगभग ढाई लाख लोग पीटी में अपीयर हुए थे। bpsc के साठ बासठ परीक्षा में ढाई लाख यानी 2.42 लाख अभ्यर्थी ने भाग लिया था। 642 को चुना जाना है। प्रशासनिक सेवा का 244 पद है। पीटी के जरिए रिक्त पदों से 10 गुना यानी 6420 अभ्यर्थियों को चयन मेंस के लिए होगा। तो ये था न्यूज़। तो इसके वजह से पेंडिंग था result. I hope कि बहुत जल्दी अब result पब्लिश करे, क्योंकि ऑलरेडी बहुत लेट हो चुका है। Okay, thanks, bye bye.